खरगोंजी लेके ग्रामून में एक किसान के खेट से लगबग पांच क्विंटल चने की चोरी का मामला सामने आया है जिसके बाद किसानों ने पुलिस से फसलों की सुरक्सा की मांग की है शनिवार रविवार की दर्मियानी रात्री उनके मुंशी तालाप शेत्र के एक किसान के खेट से पांच क्विंटल डालर चना चोरी हो गया जिसके बाद किसानों ने पुलिस थाने पहुच कर रोज रताते हुए पुलिस की रात्री गस्त सुचारों रूप से करने की बात र पहना है उसकी पांच क्विंटल फसल की चोरी हुई है तथा फसलों की सुरक्षा के मद्दे नजर पुलिस द्वारा धिल पोल रविया अपनाया जा रहा है जबकि इसी शेत्र में ज्यादा तर फसलों की चोरी होती रहती है किसान द्वारा अज्याच चोरों के खिलाब एफ ठाणी की गाड़ी एक भी बार राउंड लगाती है आप ख्रपया करकर राउंड लगाऊ और ठाणे में चने चोरी नहीं होंगे जब कि दूसरी बार मेरे खेत में वापिस 4-5 कुझनल का चना ले गए हैं और ठाने वालों को सुचना देने के बाद ठाने वाले यह बोलते कितना माल चोरी हुआ है आपका मेरा कम से कम चार से पांच कुंटल अनुमानी थे मुझे कुछ पता नहीं एसा कि चोर कितना माल ले गए यह चोरी तेरा फरवरी को भी हुई थी और उसके बाद में आज 26 फरवरी को हो रही है तो आपने ठाने पर इसके पूरू में कभी भाने में बता देना और सुचना डाल देना कि चोर घुमे उदर राउंड लगा है पर यहां पर कभी भी गाड़ी नहीं आती थी इदर तो अभी आप क्या चाहते हूं मैं यह चाहता हूं कि यहां पर इस एरिये में सबसे ज़्यादा चोरी होती है या तो दो जवान कंटी इदर बिठाओ या तो फिर गाड़ी कंटीनियो आना चाहिए चार से पांच गुमना चाहिए और चोरों पर पुलिस का धाक होना चाहिए नहीं तो चोर खा जाएंगे किसानों को आपका सुबनाम क्या है मेरा नाम सुबनाम आशीश पाटिदार है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें